कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल टेक्निकल सक्सेश प्लानर में तो आच चुके हैं दोस्तों एक और जॉब नोटिफिकेशन को लेके जो की निकल किया है हे एचल के तरफ से हिंदुस्तान एरोनेटिक लिम्टेड के तरफ से जितने भी आई टी आई पास डिप्लूमा पास डिगरी वाले हैं उनके लिए अपरेंटिसिप करने का बहुती सुनहरा मौका एचल के तरफ से निकल चुका है तो आए वीडियो सुरू करने से पहले जो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी साथ इस चैनल को जदा जदा आपने दोस्तों में शेयर करें तो आईए वीडियो को जदा लंबा नग करते हुए चलते हैं इसके आफिशिल नोटिफिकेशन की तरफ जो की निकल किया ही है तो जैसे कि आप दोस् देश को इस नोटिफिकेशन को रिलीज किया गया है इंगेजमेंट आप अपरेंटिशिप हिं लिए नीचे हम लोग स्कॉल करते हैं बात करते हैं ट्रेट नंबर आप पोस्ट और व्वालिफिकेशन तो गेजुएट अपरेंटिश के लिए यहां पर देख पा रहा होंग जो stipend है वो 9000 परमन्त है यहाँ पर आप देख पा रहा होंगे जैसे कि electrical, civil, electronics, mechanical, production engineer, chemical engineer, art, commerce, science, parma, pharmacy, business इस सभी को मिला के यहाँ पर आप देख पा रहा होंगे कि total यहाँ पर 186 सीट निकाली गही है अब हम लोग नीचे score कर लेते हैं बात कर लेते हैं डिप्लोमा अपरेंटिस की तो यहाँ पर डिप्लोमा अपरेंटिस में देख पा रहा होंगे जैसे कि aeronautical engineer, civil engineer, computer engineer, electrical engineer, electronics and telecommunication, mechanical engineer, lab assistant, hotel management, nursing assistant इन सबी को मिलाके यहाँ पर total 111 सीट निकाली गही है यहीं आप बात कर लेते हैं लोग ITI पास student के लिए देख पा रहा होंगे जैसे कि fitter, tool, die maker, turner, machinist, car printer, machinist, grinder, electrician, draftsman, electronics, printer, sheet metal, worker, mechanic, motor vehicle, computer operator, welder, stenographer और refrigerator इन सबी को मिलाके यहाँ से 350 सीटे निकाली गहीं तो काफी bumper requirement निकाली गही है यहाँ से जो भी pass out student है इस मौके को हाँ से बिलकुल भी नजला दे नीचे हम लोग स्कॉल कर लेते हैं बात कर लेते हैं eligibility criteria की A and second graduated diploma candidate के लिए जैसे कि आप देख पा रहा होंगे की candidates should be Indian citizen have successfully completed graduation apply diploma from a organization university approved by AICTT apply UGC in the developmental discipline the field वहीं बात कर लेते हैं candidates should have complete graduate diploma on after 1 September 2020 यहाँ date भी मेंशन कर दिया गया है वहीं बात कर लेते हैं जो आई टी आई पास student के लिए कि जो आई टी आई पास student है उनके लिए आई टी आई जो है NCBT और HCBT होना चाहिए और a candidate should not be undergoing apprenticeship training in any other assessment reservation की बात कर लेते हैं तो आँ देख पा रहा होंगे कि अगर आप SC candidate है तो 10% ST है तो 9% OBC है तो 27% और PWD है तो 4% और EWS है तो 10% यह आपको छूट मिलने वाली है नीचे हम लोग स्कॉल कर लेते हैं apply कैसे करना है अगर आप चाहें तो इसे screenshot करके भी रख सकते हैं बहुत ही सांदार job निकाली गई है खास करके apprentice के लिए यहाँ पर आप देख पार होंगे कुछ important date है application to the apprenticeship training दो अगस्ट, last date 23 अगस्ट और serial document verification 4 सितंबर से 16 सितंबर यह आपका date रहने वाला है तो जो भी पच्छे वीडियो देख रहे हैं वो जल्दी से जाके इस form को fill up कर दें बहुत ही अच्छा मौका है इस मौके को हाथ से बिल्कुल भीना जाने दें वीडियो कैसा लगा है इसे comment box में जरूर बताएं और आपकी ट्रेट से belong करते हैं इसे भी comment box में जरूर बताएं तो चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक जाहिए